तो हलो एव्रिवन और वेल्कम तो मैं चैनल विल्ज तो दोस्तों वीडियो का टाइटल देखे आप लोगो पता चली गया होगा कि आज हम लोग किस गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं तो यह है आप लोगों का the all new Kia Seltos 2022 के बारे में दोस्तों किया जो है एक साउथ कोरिया के ब्रैंड है हुंड़ाई के जैसा और दोस्तों इसके most of the part इंजिन वे अगरा भी हुंड़ाई के साथ सिमिलार रहते हैं यह ब्रैंड दोस्तों इंडिया में 2019 को लांच हुआ था और सबसे पहले गाड़ी जो है इसकी किया सल्टोस थी जो कि एक काफी अच्छी और प्रीमियम मिर्साइज SUV है अपने सेग्मेंट में यह बहुत जार फीचर प्रोवाइड करती है सबसे हाइस्ट फीचर आप सारी साथ गाड़ी जब लांच हुई थी अपने लुक्स के वज़े से काफी जार पपुलर हुई थी दोस्तों किया ब्रैंड जो है इंडिया में काफी जार फेमस हो चुका है तो किया सल्टोस जो है वो दो साल से ज्यादा हो चुका है उसे लांच किये गए है अब दोस्त दोस्तों क्या जो है अपनी सेल्टाउस के एक फैसलिट प्रवाइड करने वाला है दोस्तों यह जो फैसलिट है अप लोगो एराउंड मिड़ ऑफ ट्वटी ट्वेंटी यह निकि मेय या जून महिने के आसपास आप लोगो 2022 में ही मिल जाएगा तो दोस्तों तो 2022 में जो आप लोगो क्या सेल्टाउस अप्रवाइड किया जाएगा उसमें सबसे पहला जो मेजर अप्रवाइड होगा वो आप लोगो अब आप लोगो इसमें एक हूज पैनेरोमिक संरूप मिलेगा इस गाड़ी में जिए दोस्तों पहले आप लोगो इसम आप लोगो आप Panoramik Sunroof मिलेगा Panoramik Sunroof के साथ साथ आप लोगो गाड़ी में काफी सार styling element में भी change किया जाएंगे जैसे कि आप लोगो एक थोड़ा सा redesign grill देखने को मिलेगा new levels design देखने को मिलेगी सारी साथ rear bumper में भी थोड़ी से changes आप लोगो देखने को मिलेगे इसके साथ कुछ नया color introduced किया जाएगे आप लोगो गाड़ी की interior में एक new texture भी provide किया जा सकता है एंद दोस्तों कुछ जगह पर ये भी सुना जा रहा है कि गाड़ी में आप लोगो ADAS technology जो कि MGS store की तरह इसमें भी provide की जा सकती है on top spec variant इंजिन आप लोगो पहले की तरह semi मिलेगा जिसमें आप लोगो 3 इंजिन option रहता है एक है 115 होट्सपावर का naturally aspirated 1.5 liter यानि की 1500 cc का petrol engine दूसरा है आप लोगो 140 होट्सपावर का turbo charge 1.4 petrol यानि की 1400 cc का petrol engine तीसरा है आप लोगो 115 होट्सपावर का 1.5 turbo diesel engine एंसारी सार या आप लोगो पहले की तरह manual and automatic gearbox के साथ provide की जाएगी गाड़ी में कुछ add-on feature भी आप लोगो देखने को मिल सकते है कुछ safety feature में enhancement एंसारी सार इसके जो गर prices की बात करें तो इसके prices में भी कुछ changes आप लोगो देखने को मिल लगे मलब prices increase होंगे 20 से 30 अधा तक महेंगी हो सकती है गाड़ी इस गाड़ी के जो competitors हैं इंडियन मार्केट में अगर उनकी बात करें तो वो है सबसे बड़ा Hyundai Creta MG Aster Volkswagen Tygoon Skoda Kushak इस अभी गाड़ी इसके competition है इंडियन मार्केट में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना information था इस गाड़ी के बारे में मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगो हमारे वीडियो अच्छा लगगा होगा आप लोगो हमारे वीडियो कैसे लगगा प्लीस कमेंट करके जड़ी बताएगा इन साथी साथ हमारे चनल को लाइक हमारे चनल को मैं अरो दो को सब्सक्राइब कर दिजिएगा एन साथी सा इस वीडियो को लाइक इन शेबिह कर दिजिएगा thank you guys for watching this video goodbye friends and take care